हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कि वह एक जादुगर्भी हैं जिन्होंने अपने शांदार अभिनेसल लोगों का दिल जीत लिया है राणा एक ऐसे सुपरश्टार है जिनका नाटक ये अजीब जिन्दगी अब तक स्वामा शोपूरा कर चुका है कलितिहास के पंदों पर राणा का नाम लिखा जाएगा राणा इस जगत के बेताज बाश्या माने जाते हैं राणा एक ऐसे सुपरश्टार है जो सिर्फ इस देश में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में मशूर है इतनी कम उम्मर में इतना अमान सम्मान शायद किसी सुपरश्टार को मिला होगा राणा वो एक्टर है जिसका काम्याब शोव ये अजीब जिंदगी कल अपना सौबा शोव पूरा करने जा रहा है एक नाम, राना, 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 राना! कोई नाम नीम्मीडिया वालोंगे पाथ दूस्त्रा? गुस्तो करना पढ़ेगा, ऐसका. प्रिखे प्पोन. करना प्रिखे प्रिखे पिरोफ दूस्तर्ण दूस्तरिका, एक वार कहा नहीं मतलब नहीं, कौई च्टि नहीं मिलेगी! मेरे टुकड़ों में पलते हो और मुझसे जवान लडाते हो तुम लगता तुम्हें मेरी बास समझ में नहीं आ रही है वह ही आके समझाना पड़ेगा क्या देखो सुभे सुभे फोन मत किया करो मुझे हलो आपने उस पत्ती को बोल फोन उठाए वरना मैं अभी तेरे खार आ जाओंगा देखो अमर शान्त हो जाओ मैं कुछ करती हूं ना तुम्हें पैसा मिलेगा ना ही कोई छुट्टी समझ रहे हो ना डालिंग इस तरह से गुस्या नहीं होते आपका बेपी हाई हो जाएगा ये लीचे रामो रामो कहां मर गया ये डालिंग रामो बाजार गया है मैं देखती हूं रिलेक्स आरे यूँ सिर जी सिर जी क्या सिर जी ऐसे क्या गलती हो गए मुझसे क्या मुझे छोड़के उस बख्वा सेक्टर राना बे इतने महरमान है हरे आकेर मैं राना से बड़ा स्टार हूं स्टार हो नहीं स्टार था ये को आजकल राना का दौर है और उसे मैंने कहां से कहां पहुचा दिया ये तो तुम्हें मालूंगे ना हां मुझे पता है कल उसका सोव आश्यो है सिर्जी सिर्जी मुझे भी वहां पुचा दीजे ना अब बरताश्च नहीं होता मुझ से इस्सी जाद में स्या नादीजी प्लीज अरे अमा ये क्या कर रहे है उठो उठो अच्छा ठीक है कल तुम शू पर आ जाना थेटर में मैं तुम्हें नए तरीके से लांच करूंगा सच जी लेकिन तीन घंटे पहले पाँच जाना अरे सिर्जी तीन नहीं चार घंटे पहले हाजर हो जाओंगा थाइक यू सेटी थाइक यू जाले कल तो राना का सौवाशो है तो फिर आप अमर को कैसे लांच करोगे रीटा जहरी को असली हीरे की पहचान होती है अमर वो हीरा है उसके अंदर हुना रहा है कल उसकी शो में एक नई एंट्री करवाँगा अगर दश्कों को पसंद आ गई उसे रख लूँगा और वैसे भी राना आजकल बहुत ओड़ रहा है दाले आपका दिल कितना बड़ा है राना आज तो तो गया क्योंकि आज मैं हर तरफ चा जाओंगा लोग पागलों की तरह चलाएंगे आमार वन्समो आमार वन्समो यस ताइम तो शोमार कमन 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 यस माय वालेट यस राना आज सब को पता चल जाएगा के कौन है असली स्टार कौन है टैलेंटेड मुझे चक्कर से क्यों आ रहे है औरी पसीना यह पसीना क्यों आ रहे है मुझे यह हो क्या रहे यह हो क्यों यह हिसा वर जहे है दो, दो, दोक्टर को फून करना पड़ेगा? हलो, हलो, दोक्टर, दोक्टर, दोक्टर? जब देखो, काम-काम-काम, दोक्टर साब की चिक-चिक, मरीज की दवाई, यह वो, यही एक जगह जहां में सुकून से गाने सुन सकता हूँ क्या बत्तमीज यही है? आ गया यह, देखनूंगा इसको, छोड़ूंगा नहीं, इदर से ही आया था वर्षाव, क्या बत्तमीज दोस्त आपका, इस जोर से थपड़ मारा? वर्षाव, वर्षाव आप बोलते क्या नहीं कुछ? वर्षाव उमुर साव सर ये तो मशूर थेटर आर्टिस्ट आमर है सर बला इससे कोई क्यों मारेगा? वो भी हॉस्पिटल में बला गोट के मारा गया अजर सर ये आपका पेशिंट है आप में इस आइसे बिना एटेंटिंट के ये चोड़ दिया अकेले? I am sorry, sir. लेकिन अमर को यहा फूड पोड़ेशनिग के लागाया था और इनकी तभिय ठीक हो रही थी इसलिए मैंने सोचा कि… उसे अकेला छोड दो अब ये बताओ के यहां पे किसी को देखा था आप लोगों ने? कोई आय था हमर से मिलने के लिए? हाँ सर मैंने देखा था वो फायर एक्जीट के पास से वो बंदा गया हो सर बहुत ही बत्तमीज आदमी था हो उसका चेहरा तो याद हो का तो है तो सर्फिरे इंसान की मैं शकल कैसे भूल सकता हूँ? परी सर, स्केच ए ये तो मनोहर है, प्राइट थेटर का मालिक सर, जिस दिन ये बत्दिमाग आदमी आपके हाथ में आगया न, मेरी तरफ से भी खुब दोना इसको सर, ये मनोहर तो बड़ा पहुचा हुआ निकला है इस मनोहर को बिना बताए, पोश्टाच के लिए ले जाना होगा, वरना ये हाथ नहीं आएगा लेकिन वो कैसे सर? ये प्राइट थेटर में कौन सा नाटक चल रहा है, नाम क्या है? ये अजिब जिन्दगी क्या मतलब? नाटक का नाम है सर, उस नाटक का तो आज सावा शो है शो कितने बज़े? छे बज़े अग खतम होता है, आट बज़े शो तेखने जाना है? नहीं वहाँ पैरा देना है चरू डालिंग, देखा हमारे की सिक्रेटी किनी सकत है? लेकिन डालिंग, हम तो यहाँ के मालिक है ना तो क्या हुआ? कानून सब के लिए बराबर है हमें अपनी तलाशी देनी चाहिए डालिंग, लेकिन आप यहाँ के मालिक हो मैं आपकी वाइफ तो मैं यहाँ के मालकिन हुई और अगर मेरी चेकिंग सब के सामने हुई तो वो मेरी इंसल्ट होगी और बी वेरी अपसेट ओके, आओ डालिंग इस्क्यूज मी सर आप बिना चेकिंग के अंदर नहीं जा सकते आप ज़रा इदर इदर प्लीस मेडम आप भी तुम जानते नहीं हम इस टेटर के मालिक हैं नहीं आयो क्या हुआ सौरी सर, मुझे पता नहीं था सौरी मेडम अच्छा सुन मेरा ख़डू सेथ आगया मैं रखते हूँ ना सर, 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 सर धन्यवाग अमारे जो आप पधारे नूरी नूरी यहाँ सर, यह आपको आपकी सीट तक ले जाएगी पूरा फ्रंट रो मैंने आपके लिए भुक्या है ठीक वैसे जैसे आपको चाहिए था भई खास इंसान के लिए खास सीट सर, आपकी इजाज़स्त हो में वेक्स्टेज जाओ हाँ, हाँ, जाओ, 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 एज़ए देशोस्ता आएए सर, आएए माम तुम कौन होती हो हैं में सीट पे ले जाने वाली आमें इस थेयाटर के माली कह हैं मजे मालू में एक सीट कैसे लगी है और कहां बैठना है आँ माटन, एरो को तुम विल्कम माम, विल्कम सर हेलो सर, हेलो माम आएए मैं आपके सीर्सक लेके चलती हूँ आए सर कोई ज़रोत नहीं है, हम खोज चले जाएंगे आओ डार्लिंग, आने दो नहीं से आए सर आओ याओ बैठो देखा आगे वाली पूरी रो में मैं और सिफ तुम हम सर, माम आपलो कुछ लेंगे, कुछ थंडा, कुछ स्नैक्स वगेरा थैंक्यू सो मच अभी हमें कुछ नहीं चाहिए और अगर मुझे कुछ चाहिए होगा तो मैं खुट फूट कोट से जा कि रहे लोंगे और प्लीज दो नहीं दिस्टर वस ओकी माम तील करता है इनका तुम कलाद अपातू मैं मेरा भी यही मन करता है अरी यह गजिए तील करता है आधिया, क्या खवर? मनोर आगिया, अंदर नाटक देख रहा है, उसकी गाड़ी भी पार्किम में खड़िए, ठीक है? मैं, नाटक दامाने का बेट करते है, सर क्योंना हम अनुष हे अंदर जाकर पूछ दाश करें। ने, अंदर ने, यह कर रहा है, अंदर हे हमार माच जाएगा। जितने भी एंट्रेंस थेटर पर सब में नज़र रखते हैं सर मैं आउडिटोरेम के अंदर जाकर नज़र रखता हूँ शो भी देख लूँगा और नज़र भी रखूँगा मात मात जिससे पकड़ने आया थे उसे ही किसी ने मार दिया अब भी इतने लोगों के सामने है आपे सिफ एक ही कहाँ दिख रहा है लगता किसी तेज अतियार का इस्तमाल किया गया है चाको जेसा वार सामने से रुआ है यह चलते नाटक में किसी ने अमला किया है तो यह चलते है सर यह देखिये यह से तूटी वए गड़ी मिली है आप ऐसे कोई पैचानता है अज़ी को? यह वो मेरी अस्बिन के बची मैडम मैडम सभाली आपने आपको ता आपाई हुए आपको आप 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 बैठी थे ना मनोर जी के साथ लिए देखने के लिए जी मैं इनके पास बैठी थी लेकिन मैं मैंने कुछ नहीं देखा जब नाइट आई तो मैंने देखा कि आप इनके बगल में बैठी थी तो आपने कुछ देखा या सुना तो होगा ना या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि आप इने अपने पती मनोर को साब आप यह क्या खह रहे हैं मेरे हास्मेट की बहुत हुए मैं प्लें देखने में इतनी खोगा इतनी कि वो क्या है ना सार राना सर इतनी एच्छ एक्टिंग करते हैं कि लोग उनकी एक्टिंग देकर सब कुछ भूल जाते है तो मैंनेगर साब आप तो आप कहा आते जब यह कोन हुआ मैं यही था सालू, बेक्स्टेज और इनके आसपास और कॉन बैटा था रीटा मैडम के अलावार कोई नहीं बैटा था मनोर जी के लिए मैंने पूरी फ्रंट रोग खाली उन्हें इसी तरह की सीटिंग बहुत पसंद थी कमाल है बास में कोई भी नहीं था कुछ नो कुछ तो गरबड़ है यह मैडम इनके बगल में बैटी थी मगर लिनो ने कुछ देखा नहीं सुना नहीं, कैसे अव सकता है चलो इन से पूछ लेते हैं, शायद इन में से कोई कुछ बता सके प्लीज आप लोग शान्त हो जाएए देखे हमारी तहकीकाद चल रही है प्लीज शान्त हो जाएए सर हमें क्यों रोग के रखा है? हमें जाने क्यों नहीं देते आप देखे हैं, खुणी तक पौशने के लिए मनोड जी की चीखने की आवाज है या फिर या फिर कुछ और? नहीं सर नहीं सर नहीं सर कुछ नहीं अगता है लोग उने सोच लिया कि एक साथ ना बोलेंगे ठीक है, फिर आपको लंबे समय तक यहां रुखना पड़ेगा सर, सर मुझे कुछ बताना है आप सर, मैं नूरी हूँ और यह नैना हम थीएटर के अटेंडेंस है क्या कहना चाहती है? सर, एक्चुली सेर जी ने तो मुझे सीर तक लेजाने की भी इजाज़त नहीं दी थी लेकिन रीता मैम के समझाने पर नैना उनहीं लेकर गई थी तो क्या देखा तुमने वाँ? अंदोनों के बीच कोई जगड़ा या किसी बात को लेक्यान बनती? नहीं सर, कुछ देखने का मौका ही ने मिला क्यूंकि उन दोनों ने मुझे वापस भेज़ दिया और जब मैंने रीता मैम से कुछ कोडरिंग्स वगेरे के लिए पूछा तो उन्होंने साफ मना कर दिया और कहा कि उन्हें कोई डिस्टर्ब ना करे क्या ये रीता नाटक के दौरान बाहर गई दीख्या? पता नहीं सर, हमने तो कुछ नहीं देखा ठीक हाँ तो ये स्टार से भी मिल लेते हैं मिष्टर राना आप क्या बता सकते हैं? कैसे वही है सब? मैं क्या बता हूँ सब? मैं वही पर था, लेकिन कुछ देखी नहीं पाई सब बेरी वज़े से हुआ सर, बेरी वज़े से उनकी जान गई मैं थोड़ा भी दिया होता तो तो आज मेरा सारा दियान अभी नहीं पर ही था, सर सोवेशो का जो प्रेशर होता है सब उसी मुझे ही पता था सीर जी किसी के साथ कोई दुश्मनी? दुश्मनी तो सब से थी, सर सब उनसे जलते थी आप कब से जानते थे सिर्ट जी जब में पहली बार इस शहर में काम डुणने आया था तो तो इन्हों नहीं मुझे काम दिया था इन्हों नहीं मुझे स्टार बनाया और आज यह कौन है सर यह नत्तु है मेरा असिस्टन्ट है हो तुम कहा थे सर यह बैक्स्टेज था इचरा बोल नहीं सकता सर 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 जितनी जल्दी हो सके प्लीज खुनी को ढूंड निका लिए सर शो अगर वापस शुरू नहीं हो तो शो तो नहीं शुरू होगा जब तक केस स्वाल नहीं हो जाता तेटर बंद रहेगा सर टारो सर हाँ सर मिल गया बंङला गःर क्या मिला तरिखाजी इसमें मानोः के ख़र के स्कैन में फून का सुख हुआवड बुलबुला ठोंड है फून का बुलबुला मैं को समझा निक फून का बुलबुला हाहाहा सुन्ने में कितना खतर्नाक लगता है नहीं जा हो गया देश से है ए इग एड़ा तो मैं समझाता हूँ वे यह यह गाव देख रहो उसका यह किसी तेज चुरी से किया गया गाव लेकिन इतनी भारी किसे किया गया यह गाव कि मैंने अपने जिंदगी में इतना भारी काव कभी देखाने ऐसा हाता जैसे किसी ने बहुत तेजी से चुरी इसकी तरफ फिंकी चुरी सीथ ही इसकी सीने में भुषी और वही Iske Maud और इस्टेंट DET लेकिन चुरी से इतना भारिक खाओ कैसे बन सकता है सर और और इतने सारे लोहों के सामने है उनके नहें दया है अगर चुरी तुछ इस तरीके के हो तो प्रॉपर प्रॉपस्ट्रार अंद चार्ण इसकी मौत अश्याकु से हुई ऑफ यह अब इस चार्कुर्ण और यह भूं का बुलबूला यह संज़ाने है मतलब एयर एमभोलिसम, एयर एमभोलिसम का सालों के साब मैं कुछ समझानी हूँ कि अगर कोई चीज किसी की तरह बहुत पेजी से खेकी जाएगी इतनी टेजी से यह चुरी अवा को चीरती हुई इसकी सीने नंकोसी और उस हवा को चीर में ने कि हवा का एक बुल-बुला भी इसके जख्त पे लेकर के गई और वो हवा का बुल-बुला कहलाता है एर अम्ब मतलब यह किसी शातिर चुरेबास का काम है बिलकुर अलूंके साप सीधे सीधे बोल देते कि यह काम किसी चुरेबास का है इतना घुमा फिरा के बोले कि क्या जरूत थी अगर नहीं बताता तो तो तुझे एर एंबुलिजम का पता कैसे चलता है एको दया यह किसी साधार जबते चुरेबास का काम नहीं किसी एक्सपर्ट का काम है इसे हाँ इसे मामली में तो हमारी मदद एकाद नि कर सकता है सज्जु सज्जू? कौन सज्जू? सज्जू बहुत बड़ा चुरेबाज है एक मुडर के केस में इसे जेल भीज दिया गया था यह पता सकता है कि शेहर में उसका अलावा और कौन चुरेबाज है पता करो इस वक्त कौन से जेल में और उसे भार लाने के बंद बश्करो अभी अरी ओडियंस में चलते शो में मनोर का कौन हो गया है पता ही नहीं चलना है कि यह खुनी आया कहां से और कहां से निकल गया यहां से तो कुछ मिला भी नहीं जिस हतियार से खुन हुआ अब वो भी नहीं भी नहीं तो अजीब बात है यहां अस मनोर बैठा था स्टेज से किसी ने सामने से उस पे बार किया और वो हतियार भी गाया वे और खुनी भी गाया वे श्रया यह सी सी टीवी फुटेज चेक करो देखो कोई यहां से आया गया आया क्या सर वांच अनि इन सब को जार लाइन में कड़ा करो सब की तलाशे लेते हैं इस्कीज मी जी माम अभी जो शो चलना था उसका फुटेज दिखाए प्लेस माम आडिटोरिम के अंदर की फुटेज अफशाए नहीं देख पाएंगे क्योंकि शो के दौरान लाइट बंद होती है कोई बात ने हमें फिर भी सारी फुटेज देखनी है कौन अंदर आया कौन बाहर गया सब कुछ ओके माम सर्फ हमें जो पता था हम औरड़ी आपको पता चुके हैं अब हमें क्यों रोके रखा है हाँ हाँ हमें भी गर जाना है एक मिनट एक मिनट देखिये आप सब की तलाशी ली जाएगी उसके बाद जिसको जाना जा सकता है बड़ा कॉपरेट कीजिए, प्लीज मैप कर देखिए आपको, ठीक है? मेरी तब्या ठीक नहीं लग रहे हैं, अथ्था कावट हो रही है, मैं रेस्ट करना जाते हूं, सब, प्लीज, मैं घर जाना जाते हूं सरिन की तब्या ठीक नहीं लग रहे हैं, ठीक है इनको घर चोड़दो सर्फ, मेरे गाड़े पागें लोट में, मैं जल्ली जाओंगे, थांक्यों सुमाच आरें लोट तरह चोड़दो, यह सर्, आई, आई, आराम कमाल, कोई अपनी जगह से उठावे नहीं है पुए एक मधी, पिर्वायन की जए यह यह इन में से तो किसी के बास कुछ भी नहीं बिला कमाल है अतियार गया कहा है ठीक अभी आप लोग जा सकते हैं जरूरत पड़ेगी तो आपको दुबारा बुलाएंगे थैंक्यो बहे है थैंक्यो बहे है अच्रिया अच्रिया एक अउरत अपनी जगा से उठी थी यह पांत दस मिद बाद वापस लॉटी और अपनी जगा पर फिर से बैठ गई कौन थी बहुरत रीटा रीटा माइगाड वावी वी पार्किंग लॉट में होगी उसको पकड़ो जल्दी यह दीटा बहुत बड़ी ड्रामे बाद है ठीक है आप ध्यान से हां सामने देखिए आराम से चलिए आराम से चलिए आराम से थैंक यू सो मच एक आम करिये आप बैठिये मैं अभी आती हो और आपको डॉक्टर के पास लेके जाती हूँ ठीक है यह सर जबंती नीटा को रोको जल्दी ए रोक बार निकल क्या हूँ निकल आप निकल आप क्या हूँ रहा है क्या बत्ते मीजी आप मुझे घर कुए जाने दे रहे हैं? मनोर का खोन कर भाग रही हो साथ पचास को आड़िटोरियम से बार निकली थी तुम अपनी जगा किसी भाड़े का टट्टू को भिछाया, मनोर का खोन करवाया और पांच-दस मिनट के बाद वापस वहां पहुँच कई यह क्या कह रहे हैं? मैं कहीं नहीं गई थी? आपके आड़िटोरियम में हर जगा सीसी टीवी कैमरे लगे हुए हैं कौन आया, कौन गया, सब कुछ, फिर भी जूट बोले हो तुम हाँ मैं थेयर्टर के बाहर गई थी क्यों? क्यों गई थी? क्यों कि मेरी गन नहीं चल रहे थी गन? ठोड़े से प्लिए तो इस्सें मनोहर का कॉन गई मैंने मनोहर को नहीं मार रहा और मुझे इस पाद का बहुत अफ्सोफ है कि मैं उसे नहीं मार सकी मैं मनोहर के साथ यहापे इसली आय थी लेकिन जब मैने गन दिकाली तो वह चल ली रहे थी उसी को चेक करने के लिए में बहार आई थी समय निकल रहा था यह वापास चली आई क्यों मारना चाहती थी मनोर को? उसने में अमर को मारा था यह उसका बदला लेना चाहती थी अमर के खून का बदला? अमर मेरा बहुती स्पेशल दोस्त था हम भी दूसरे को चाहते थे हम दोनों बहुत करीब आचुके थे शायत इसी के बारे में अमर नोहर को भनक पड़ गए थी और जब अमर का चाहना खून हुआ तो मैं समझ गए थी कि मनोहर ने अमर को मारा है अरे मनोहर जैसे घटिया इंसान से तो मैंने पैसे के लिए शाली की थी लेकिन मेरा दिल मेरा दिल सिफ अमर को चाहता था लेकिन अमर मुझ से साथा रहममंच को चाहने लगा था लेकिन तो मनोहर को तो कहीं भी मार सकती थी यहां तीयटर में क्यों मारने आय थी इतनी बीड़ बार्ड में और फीड में निकल लोगी मनोहर के स्पेशल एंट्री, यहै? मुझे नहीं पता यश्वन निम्मनोहर को इस स्पेशल एंट्री के बारे में बताया था मनोहर सुबह आया भी था इस सपेशल एंट्री की रिहासल की लिए यश् Свंन से पूछते हैं जब तक असली खुनी नहीं मिल जाता, तुम हमारी कस्टड़ी में रहोगी जब मैंने कुछ किया है नहीं है जब लिये चलो इसे सलाम साब साब आप तो वैसे एक दम फिट लग रहे हैं हाँ मेरा स्टाच उगलबाने का स्टाइल भी वैसे का वैसा ही है क्या साब आपका थपड़ और दर्वाजा कैसे बूल सकता हूं साब पर साब अभी तो अपन आपका महमान है कुछ खातिरदारी तो बंदी है ना साब बकवास बनकर और ये बता के तु किसी चुरीवास को जानता है जो इस शेयर का हो और जिसने पहले कभी तेरे साथ काम किया हूं आप तब घला सुक्रा है तोड़ा पानी मिलेगा अब बता आप जानकर क्या करोगे साब मतलब पुझे पता है याँ पता है लेकिन एक शर्त पर बता हूंगा तो CID के सामने शर्त रखेगा ताब पहली बार CID के काम हूंगा तो शर्त तो बनता ना साबरी बोल मेरी सजा माप करवादो साब फिर मैं आप कोई शहर के एक से खरेक छुरे बाज का पता बता दूगा सज्जू अगर तेरी बात सच निकली ना तो इसके बारे में हम बाद में सोच सकते हैं ठीके साप बताता हूं, एक छुरे बाज है जो बड़े मैधानवाले सरकस में काम करता था पहुदी मस्त छुरे वज है साब कहा मिले गई अब कहा मिलेगा? यह मुझे पता नहीं यह आपको बड़े मैधान में जाके पता करना पड़ेगा हम कुछ पता करने वाले ने, पता करेगा तू, देले, फोन गुआ, जल्दी, स्पीकर पे लगाए अलो, अलो काका, मैं सजू, अरे सजू, कैसा है तू, तेरी सजा पूरी हो गई, नहीं काका, अब लगता है जल्दी पूरी हो जाएगी, काका वो, राजू छूरे बाज अपने सरकस में काम करता था न, क्या आप भी वो सरकस में काम करता है, अरे नहीं बेटा, सरकस तो तपका बांध हो चुका है, अब तो उसकी जगाह यहां मैदान में बच्चे खेलते हैं, और राजू का भी कोई पता नहीं, तुमने तो राजू को देखा है न, दिखता कैसे है वो, यह आदमी, यह तो, पड़ी, अभी जीत को फोन लगा, पता करो, का है वो, यह सर, यह साब, आपका काम तो हो गया है न, साब, अब मेरा काम कर दीजे न, साबी हूं, असक्यू रहे हैं साब, सच्चू, एक बात हमेशा याद रखना, सी आईडी और चोर का रिष्टा हमेशा एक तरफा होता है, जहां पे सिर्फ चोर सच बोलता है, दो दो खून करके, तरजा माफ करने की बात कर रहा तू, दिमाग कराब है तेरा, ले जाओ से, सर, अभी जीत सर का फोन नहीं लग रहे है, किसी का भी फोन नहीं लग रहा है, सर, अमें ट्रेटर में भी जाना होगा, कैसे है अश्वंजी आप, अरे सर, आप यहां, यहां, आप से कुछ फूच्टाश करनी थी, सर में आपको सब कुछ बता चुका हूँ, मुझे और कुछ नहीं पता, आप बस इस केस का हल निकलवाईए, और यह थेटर फिर से खुलवाईए, हल तो तभी निकलेगा यहां, समने स्पचल एंट्री के बारे में बताएं, इस्पचल एंट्री, वा के है, सर? वही जो आपने olarak मनवार से क enact दा सिपचल तरीके से एंट्री करवाईएं, क्या हूँ क reach out? सर, अब आप केसे जानते हैं स्पचल एंट्री के बारे में? देखे, हमें तो बहुत कुछ पता है, बेतर होगा आप अपने हाँ बता दो और ना प्रावल्लम हो जाएगी सर वो मुझे कुछ नहीं पता, मुझे तो वो बस मतलब इतना बता गया थे कि जो कुछ भी तुमसे कहा गया ना सब कुछ सच सच बता हो मुझे सर वो मुझे बताया गया था कि नाटक खत्म होने के दस मिनिट पहले सर शेचिन सवालो से श्रेया बंच सर वो मुझे इतने रोखना सरीत, मैं जाने कच्छ ने के डब्बे मैं भी सोच रहा हूँ, अटना थे यह दर्वाजा अटना चल के देखते हैं मैं गोड़ यह दो मार गया? मैं गोड़ नवाल, इस पर भी चाकु से बार किया और मनुआर को भी चाकु सही मारा था लेकिन मनुआर इस वक्त यहां बैठा था इस कुर्स्थी पर चाकु उतर से है लेकिन इसे चाकु इस तर से मारा उसने यह ऐसा थो नहीं कि खुनी भी दो थो है वो सकता है खुनी अभी भी आस पास हो लट रहना, दोस तर थेकता हूँ सर यह क्या है? यह क्यों शर्ण यह प्याए श्राइन bez场 जहलते! शार! शार! यह सई, शीज मुद्ध! शार! जहलती. सचित सार, मैंध्यचे जारी हूँ. सचित सार, सचित सार! सअ! शिहलते! अपजीच सार, आप लोग यहां पे! अर्य, यह जगकर है क्या? शार! सार, सजीन, सार! लेवादे उप्पूँ सहीन! सार सार यह चक्कर है ओई गोड़ सरी, हो गया रहा है? कुछ समझ में निया? कुछ-कुछ समझ में आ रहा है सचे बात प्लानिंग के साथ किया गया है यह सब बहुत चालाग है सर मतलब? इसके उपर ओडिटोरियम कौन से सीट पर बैटी थे ते तुम? तो इसका मतलब शोग के दौरान किसी नी ये नॉब घुमाया और मनोर को सीट से नीचे लेके आए करेक्ट, जैसे जैवंती नीचे आई और उसके बाद मनोर का खून किया अब फिर नॉब घुमाया और सीट के साथ मनोर को ऊपर मौचा दी तो ये थी मनोर की स्पेशल एंट्री ठीक कहा, अबेजे तो आखिर तुम ने ये कमरा ढोड़ी लिया वगर अफसोस, तुम लोग यहां से बचके नहीं जा सकते श्रिया सर, वो देखो, स्टेज़ पे श्रिया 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 सर, किसी का भी फोन नहीं लग रहा है कहीं उनकी जान को कोई खतरा तो नहीं है ने फेड़ी, ऐसा नहीं हो सकता एक बात समझ में नहीं आ रहे सर इस स्टेज़ में हर लोग उमर क्यो रहे जल देखो, आस पास देखो यह क्या है आप बहुत आदध है ना तुम लोगों को दुसरों के काम में टांगड़ा ने ही लगि नवबड़ा नहीं पाऊँगे क्योंकि तुम लोग यहां से जिन्दा बचके नहीं जा पाऊँगे सर, यह किस की आवाज है निए चे चलकर देखना होगा? यहाँ ज़ितलते? नहीं. दिव्या, रिलाष्ट के पासर वा. यह और रसर्डूनना होगा? मानना पड़ेगा, भाई. क्या दिमाग पाया, यार तुमने? माननोर के मारने के लिए क्या क्या तैरी की थे तुम? आखिर मेरा ये तेज दिमाग काम आही गया. इस सीट का उपर से नीचे आना, ये नोप, ये सब मेरे दिमाग के ही उपज थी. अरे, लेकिन मानोर ने बिगाड़ा किया था, मारना क्यों चाहते थे उसको तुम? ये वक्त मेरे तान लिया, कि मैं उसे मार कर इस ठीटर पर कबजा कर दूगा और एक सच्चे कलाकार की तरह इसे आगे बढ़ाओं का. लेकिन मनोर स्पेशल एंट्री के लिए मान कैसे गया? क्योंकि मैंन उसे कह दिया था, कि मनोर ये सोवा शोह है,तो कुछ भी करके उसे एक सच्चे करने होगी है! मैंने उसे ये सीट भी दिखाए गा मैंने उसे कहा कि इसी कमरे से हम उसे स्टेज पर ले जाएंगे मैंने उसे ये भी घा कि उसकी ये खास एंट्री देखकर लोग पागल हो जाएंगे थेयटर में तालिया गुंजे ही वो मान गया और नाटक खतम होने के 10 मिनिट पहले जब येश्वंद ने नौफ भुमाया और जैसे मनोहर नीके आया नथ्थो ने खन्यर फेगा और येश्वंद ने दुबारा मनार्गों उपर पहुचा दिया सब्सक्राइब यña हीर unified सुल्ष्वझक सब्सक्राइब यृण कर ग impactful कि इस बिर्द बॉण में भ्स लुख अग्ता कहा है? क्यों? राजु से नत्थु बन कर यहाँ अपना हुनर दिखानी चला है तू? शरकस में काम करने का बहुत शोक है ना? अब तुम दोनों के एक अनों के शरकस में भेजेंगे जेल में कर दो दोनों के एक अपना है अब दोनाओ कर दोना है तू?